Welcome friends to PO Guide Tips and Tricks. आज हम इस वीडियो में देखेंगे CTS Inward Cheque clearing कैसे करते हैं। तो हम फुल प्रोसेस इस वीडियो में देखेंगे एंड डिस्कस करेंगे डिटेल में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को एंड वीडियो को एंड तक देखिए। एंड अगर आप चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए एंड नोटिफिकेशन बार को इनेबल कर दीजिए। तो चलिए हम देखते हैं। तो हम पहले इनवर्ड के CTS इनवर्ड का जो वेबसाइट है, यूआरएल है, उस पर हम जाएंगे। जाके हम पहले मेकर से यहाँ पे लॉगिन करेंगे। मेकर एंड चेकर दो यूज़र होता है हर एक क्लियरिंग जोन के लिए, जोन के पास। तो हम यहाँ पे मेकर से यहाँ पे पहले लॉगिन कर लेंगे। अ, फिर यहाँ पे हम देखिए लॉगिन ये स्लो चल रहा है, लॉगिन हो गया है। तो देखिए यहाँ पे हमारा आज थ्री चेक्स है जो इनवर्ड क्लियरिंग के लिए आया है एंड इसको हम इनवर्ड क्लियरिंग चेक क्लियरिंग करेंगे। तो इसको देखिए मैनुअल सिग्नेचर वेरिफिकेशन में थ्री दिखा रहा है, तो थ्री चेक्स जो है उसको हम, हमें मैनुअल वेरिफिकेशन करना है सिग्नेचर। तो वीडियो को एंड तक देखिए, फुल प्रोसेस हम दिखाएंगे कैसे रिजेक्ट होता है, कैसे एक्सेप्ट होता है चेक्स एंड क्या रीज़न होता है एंड कैसे वेरीफाई करते हैं, ऑल डिटेल्स हम देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैनुअल साइन वेरिफिकेशन ऑप्शन है लेफ्ट साइड में, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो चेक्स हमारा पास क्लियरिंग के लिए आया है वो यहाँ पे शो होंगे। तो यहाँ पे हम ऑल डिटेल्स यहाँ पे चेक करेंगे। चेक पे लिखा हुआ अमाउंट, सिग्नेचर, अकाउंट नंबर, जो जो कोड होता है M I C R code, all details यहाँ पे हम चेक करेंगे। एंड यहाँ पे देखिए अकाउंट नंबर है, इस अकाउंट नंबर को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे एंड फिर हम फिनाकिल में इसका सिग्नेचर वेरीफाई करूँगा, सिग्नेचर मैच कराऊंगा। आ, तो चलिए हम फिनाकिल में पहले लॉगिन कर लेते हैं, फिर हम जो सिग्नेचर है वो सिग्नेचर हमें वेरिफिकेशन करना है। तो हम लॉगिन कर लिया है फिनाकिल में। तो हम उसका जो जिस अकाउंट का चेक है, जिस अकाउंट से चेक ड्रा हुआ है, उस अकाउंट का जो सिग्नेचर, जिस, जिस डिपॉजिटर ने सिग्नेचर किया चेक पे, तो उसका सिग्नेचर हमें यहाँ से टैली करना है। तो यहाँ पे हम सीटीएम में जाके यहाँ पे अकाउंट नंबर डाल के यहाँ से हम कॉपी कर लेंगे अकाउंट नंबर चेक का। फिर यहाँ पे हम टाइप करके यहाँ से हम सिग्नेचर देख लेंगे पहले। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं एंड वीडियो को शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए इस अकाउंट पे हमारा फिनाकिल में कोई सिग्नेचर अवेलेबल नहीं है, कोई सिग्नेचर नहीं है, तो इसको हम सिग्नेचर वेरीफाई नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे सिस्टम पे कोई सिग्नेचर अभी तक अपलोड नहीं हुआ है एंड ये हमारा सॉल्व का भी अकाउंट नहीं है तो इसको हम रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि इसका सिग्नेचर हम टैली नहीं कर पाया है। तो यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट एंड रिजेक्ट दो ऑप्शन होता है, यहाँ पे देखिए दिखा रहा है। हम फिर तो यहाँ पे हम रिजेक्ट कर देंगे क्योंकि हमारा हम सिग्नेचर वेरीफाई नहीं कर पाया। तो हम कस्टमर को कहेंगे, अगर कस्टमर आके इंक्वायरी करता है तो हम उसको बताएंगे कि उसका सिग्नेचर अपडेट करने के लिए एंड केवाईसी अपडेट करने के लिए। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे रीजंस है रिजेक्ट। अब अगर आप रिजेक्ट कर रहे हो कोई चेक को तो यहाँ पे आपको रीज़न डालना पड़ेगा, ये कंपलसरी है। तो यहाँ पे जो रीज़न है, बहुत सारे रीजंस है, जो रीजंस आपको सूटेबल लगता है वही रीज़न आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा जो सूटेबल रिमार्क्स है वो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, फिर इसको सेव कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो चेक है वो चेक यहाँ पे आ गया ऑटोमेटिकली। हमारा थ्री चेक्स है, तो ये सेकंड चेक है, तो इसको भी इसको भी जो सिग्नेचर है हमें वेरीफाई करना होगा। तो यहाँ पे हम फिनाकल पे फिर जाएंगे एंड यहाँ पे उसका सिग्नेचर चेक करेंगे। तो यहाँ पे हम सिग्नेचर पे क्लिक करके सिग्नेचर हम व्यू करेंगे। यहाँ पे फिनाकल पे चेक में जो है आ, ये सिग्नेचर नहीं आ रहा है, हम फिर से ट्राई करेंगे। तो देखिए आ गया है। यहाँ पे हम जो डिपॉजिटर है, जो चेक ड्रॉ किया है उसका सिग्नेचर यहाँ से फिनाकल से हम यहाँ पे मैच कराएंगे, टैली कराएंगे एंड वेरिफिकेशन करेंगे। तो यहाँ पे जो चेक के ऊपर जो सिग्नेचर है उस एंड फिनाकल में जो सिग्नेचर है वो हम टैली कराएंगे। एंड अगर आप यहाँ पे देखिए फिनाकल से ऑटोमेटिकली वैलिडेट होके एक सिग्नेचर, जो सिग्नेचर फिनाकल में है वही यहाँ पे राइट साइड पे आपके स्क्रीन के ऊपर भी दिख जाएंगे। फिर इसको हम सिग्नेचर मिल गया तो इसको हम एक्सेप्ट कर देंगे। एंड फिर देखिए नेक्स्ट जो चेक था थर्ड वो आ गया है, इसको भी हम ऐसे सिग्नेचर चेक चेक करेंगे। देखिए ये चेक जो स्कैन हुआ है जिस बैंक से, ये उल्टा चेक स्कैन हुआ है। तो यहाँ पे देखिए रोटेट इमेज ऑप्शन है, तो हम चेक को यहाँ से रोटेट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम फिर अकाउंट नंबर यहाँ से कॉपी कर लेंगे। फिर हम फिना फिनाकल में जाके इस अकाउंट का भी जो सिग्नेचर हम यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे हम अकाउंट नंबर डालेंगे एंड सिग्नेचर जो गेट सिग्नेचर जो आइकॉन है उस पर हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे हम सिग्नेचर यहाँ पे टैली करेंगे। यहाँ पे देखिए ये शायद आ, सिर्फ एक ही जो ये जॉइंट अकाउंट है, ये जो फर्स्ट होल्डर है उसका सिग्नेचर अपडेटेड है एंड सेकंड होल्डर ने चेक ड्रॉ किया है एंड उसका सिग्नेचर यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। तो इस चेक को हम पहले हम कैश बम में देख लेंगे जो साइन किया है वो सेकंड होल्डर पे है या नहीं है। तो हम कैश यहाँ पे अकाउंट नंबर कॉपी करके हम कैश बम से इसको चेक कर लेंगे पहले।
फिर हम गो करेंगे तो यहाँ पे हम सेकंड होल्डर का डिटेल्स हम यहाँ से चेक कर लेंगे पहले। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए इसका सिग्नेचर नहीं है तो इसको भी हमें रिजेक्ट करना पड़ेगा। आ, तो यहाँ पे हम जाएंगे, इसको फिर से इसका सिग्नेचर हम देख लेंगे और एक बार ये है या नहीं है सीटीएम में जाके। हम इसको आपको वेरी इम्पोर्टेंस दे के करना है। तो देखिए यहाँ पे हम फिर तो देखिए ये सिग्नेचर नहीं है तो इसको हम रिजेक्ट करेंगे। यहाँ पे जो रिजेक्ट ऑप्शन है यह हमारा लास्ट थर्ड चेक है, रिजेक्ट पे क्लिक करके हम रीज़न यहाँ पे डाल देंगे एंड फिर इसको सेव कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। तो देखिए ऑल जो थ्री चेक्स है उसका प्रोसेस हो गया है, लेकिन अभी तक इसका प्रोसेस क्लियरिंग नहीं हुआ है, इसका प्रोसेस कंप्लीट नहीं हुआ है। जस्ट हम डेटा एंट्री किया है मेकर से एंड देखिए मेकर से प्रोसेस करने के बाद दो रिजेक्ट हुआ है एंड एक वन जो हाई वैल्यू वेरिफिकेशन में आ गया है, जो फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर का अमाउंट होता है वो हाई वैल्यू वेरिफिकेशन में आ जाएंगे। फिर हम चेकर में लॉगिन कर लेंगे। चेकर में लॉगिन करने के बाद देखिए यहाँ पे वन जो हम एक्सेप्ट किए थे जो चेक क्लियरिंग के लिए वो हाई वैल्यू वेरिफिकेशन में आ गया है, क्योंकि ये फिफ्टी थाउजेंड से ज़्यादा है। तो यहाँ पे हम फिर देखिए हाई वैल्यू वेरिफिकेशन ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे दिखाएंगे जो हम एक्सेप्ट किए थे, तो इस यहाँ पे हम डिटेल्स चेक करके यहाँ पे एक्सेप्ट कर देंगे। यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट ऑप्शन है, तो यहाँ पे हम एक्सेप्ट जो ऑप्शन है ग्रीन कलर में उस एक्सेप्ट पे हम क्लिक कर लेंगे एंड इसका जो अमाउंट है वो भी हम एक बार हैकलिक करके फिनाकल से चेक कर लेंगे कि अमाउंट अवेलेबल है या नहीं है। अगर नहीं है तो अवेलेबल, तो यह से हम रिजेक्ट भी कर सकते हैं इस चेक को। इसका बैलेंस हम देख लेंगे तो अवेलेबल बैलेंस है तो ये इसको हम एक्सेप्ट कर देंगे। एक्सेप्ट करने के बाद देखिए ओके कर देंगे इसको, तो नो रिकॉर्ड्स और कुछ रिकॉर्ड्स नहीं है हाई वैल्यू पे। एंड हमारा दो जो रिजेक्टेड चेक्स है उसको भी वेरीफाई करना है, तो हम उसको वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पे फिर से आपको चेक का डिटेल्स यहाँ पे शो होंगे। यहाँ पे हम डिटेल्स देख के यहाँ पे देखिए ऊपर में रेड कलर में कंफर्म रिजेक्शन एक ऑप्शन है, कंफर्म रिजेक्शन ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे तो ये रिजेक्शन भी वेरिफिकेशन हो जाएगा। देखिए हो गया, नेक्स्ट चेक भी आ गया, इसका इमेज हम रोटेट कर लेंगे और इसको भी कंफर्म रिजेक्ट कर देंगे तो फुल प्रोसेस कंप्लीट हो, हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे इनवर्ड क्लियरिंग का हमारा थ्री चेक्स था, ऑल हो गया है, उसमें एक क्लियरिंग हुआ है जो हम एक्सेप्ट किए थे एंड दो जो थे उसको हम रिजेक्ट किए हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। फिर हम देखेंगे इसका रिपोर्ट हम कैसे जनरेट करें। तो देखिए यहाँ पे रिपोर्ट्स एक ऑप्शन है, यहाँ पे हम जाएंगे, यहाँ पे हम टाइप सिलेक्ट करेंगे इनवर्ड चेक डिटेल्स, इसको सिलेक्ट करके डेट डाल के हम सर्च करेंगे तो यहाँ पे रिपोर्ट आ जाएंगे एंड इसको आप प्रिंट भी कर सकते हैं एंड डाउनलोड भी कर सकते हो। तो इसको यहाँ से आप प्रिंट कर सकते हैं एंड डाउनलोड भी कर सकते हैं रिपोर्ट्स को। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए वीडियो को एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। यहाँ पे रिपोर्ट्स यह सब जनरेट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आप जब भी सर्च करेंगे गेट पीडीएफ पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटो डाउनलोड हो जाएंगे एंड इसको ओपन करके आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो एंड इसको प्रिंट भी कर सकते हो। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।